पनीर की सब्जी पनीर की सब्जी के साथ में कुछ वेजिकेबल्स भी यूज़ करने वाली हूँ पनीर की सब्जी बनाने के लिए देख लेते हैं कि हमें क्या क्या चाहिए हैं और फ्रेंट्स आपको बैगरांड से थोड़ी आवाज या सकती उस चीज़ को आप इग्मोर कीजिएगा चार प्याज है बारिक चोप चार से पांस टमाटर है बारिक चोप और चार सो ग्राम के आसपास ये पनीर है चोटी पीस में कट दो टमाटर की प्यूरी है एक मीडियम सैज का बाउल है मटर का आठ लसन की कलिया एक इंच अदर का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च का पेस्ट है कुछ हरा दनिया है जो मैंने बारिक चोप किया है तीन बड़ी शिमला मिर्च को मैंने बारिक चोप किया है दो चुटकी हींग है एक चमच जीरा है आदा चमच नमक है दो से तीन तेज पत्ते हैं लाल मिर्च आदा चमच है ना मातर के करीब आदा चमच अल्दी पाउडर है और एक चमच पनीर का मसाला है और आदा चमच गरम मसाला है यह पनीर का मसाला बिल्कुल homemade है और इसका link आपको मेरे description में मिल जाएगा सबसे पहले हमने एक कड़ाई को गैस पे चड़ा दिया है और इसके अंदर हमने एक बड़ी चमच के करीब रिफाइंड ओयल डाला है आप ओयल को अपनी जरुत के हिसाब से कम जादा कर सकते हो या फिर आप इसकी जगे कोई तेल या फिर घीब यूज़ कर सकते हो जो भी आपको पसंद हो तेल को थोड़ा गरम करेंगे ओयल गरम हो चुका है तो इस टेज पे हम इसके अंदर जीरा डाल रहे हैं हिंग डाल देंगे और जीरे को लाइट गोल्डन होने तक पकाएंगे साथी साथ मैस के अंदर तेज पक्ते भी डाल रही हूं सबी चीजों को हमने चमत से हिला तेवे लाइट गोल्डन कर लिया है अब हम इस स्टेज पेस्ट के अंदर लसन अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे आप चाहो तो लसन अदरक का पेस्ट अलग और हरी मिर्च को अलग से कर सकते हो मैंने तीनों ही चीजों को हुंडी के अंदर पूठ लिया था और सभी चीजों को चमत से हिलाते वे अच्छे से mix करेंगे इसे भी हम light golden होने तक पकाएंगे यहाँ पर सभी चीजे light golden हो चुकी है तो इस stage पर हम इसके अंदर प्याज डाल रहे हैं प्याज को भी हम चमत से हिलाते वे अच्छे से mix करेंगे और इसे भी हम light golden होने तक ही पकाएंगे आप देख सकते हो कि प्याज भी यहाँ पर light golden हो चुकी है तो इस stage पे हमने इसके अंदर बारिक चोप की हुई शिम्ला मिर्च को डाल दिया है आप यहाँ पर अपनी पसंद के अनुसार कोई भी सबजीस के अंदर add कर सकते हो सभी चीजों को चमत से हिलाते भी अच्छे से mix करेंगे और कुछ देर के लिए पकाएंगे आप देख सकते हो कि यहाँ पर सभी चीजे अच्छे से mix हो चुकी है इस stage पे हम इसके अंदर अब मसाले add करेंगे सबसे पहले मैं इसके अंदर नमक डाल रही हूँ और साथी साथ मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर बिल्कुल optional है अगर आप डालना चाहो तो डालिएगा ने तो skip कर दीजेगा और नमक और मिर्च को आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो साथी साथ इसके अंदर हम हल्दी पाउडर डाल रहे हैं और अब मैं इसके अंदर पनीर का मसारा डाल रही हूँ यह मसाला मैंने आपको पहले वीडियो में बता दिया है और इसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आदा चमच के करीब इसके अंदर हरा धनिया पाउडर डाल रहे हैं और यह मैं आपको पहले दिखाना बोल गई थी सभी चीजों को चमच से हिलाते भी अच्छी से मिक्स करेंगे यहाँ पर सभी चीज़े अच्छे से मिक्स हो चुकी है इस स्टेज में इसके अंदर थुड़ा पानी आड़ करूंगी आप देख सकते हो यह 3-4 चमच के करीब पानी है और सभी चीजों को फिर चमच से हिलाते भी अच्छे से मिक्स करेंगे आप देख सकते हो कि यहाँ पर सभी चीज़े अच्छे से मिक्स हो चुकी है अब हम इसे कुछ देर के लिए ढखकर के पकाएंगे कुछ देर हो चुकी है ढखकन हटाते वे सबजियों को चेक करेंगे सबजियों को हमें हलका सा सॉफ्ट करना है जादा भी हमें नहीं पकाना है तो चम्मत से हिलाते वे सबजियों को हम चेक कर रहे हैं सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं जिस तरह की हमें चाहिए हैं अब हम इस स्टेज पर इसके अंदर टमाटर एड़ करेंगे और साथी साथ इसके अंदर अब हम दो टमाटर की प्यूरी भी एड़ कर रहे हैं सबी चीजों को चमत से हिलाते वे अच्छे से मिक्स करेंगे और कुछ देर के लिए पकाएंगे सबी चीजे अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं तो अब हम इस स्टेज पर इसे कुछ देर के लिए ड़क करके पकाएंगे कुछ देर हो चुकी है डखन हटाते वे सबजी को चेक करेंगे चमत से हिलाते वे सबजी को उलट उलट करते वे हम चेक कर रहे हैं सबजी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है अच्छे से पक चुकी है अब हम इस सारी ही सबजी को पोटेटो मैशर से थोड़ा सा मैश करेंगे आप देख सकते हो मैं कितने अच्छे से सारी सबजी को मैश कर रही हूँ और अगर आप सबजी को पोटेटो मैशर से मैश नहीं करना चाते हो तो आप इसी तरह से सब्जी को थोड़ी देर के लिए और पका लिजेगा और सब्जी का सारा ही पानी सुखा लिजेगा ये आपकी अपने इच्छा है जैसे भी आपको पसंद हो यहाँ पर हमने सब्जी को अच्छे से मैश कर लिया है और साथी साथ अब हम इसे चमत से हिलाते वे कुछ देर के लिए और पकाएंगे और सब्जी का सारा ही पानी सुखा देंगे तो कुछ देर के लिए और पकाते हैं और मिलते हैं थोड़ देर की बाद कुछ देर हो चुकी है, सबजी का पानी अच्छे से सूख चुका है तो इस स्टेच बे मैं इसके अंदर बारिक चोप के अवा हरा धनिया डाल रही हूँ गरम मसाला डाल रही हूँ और सभी चीजों को चम्मत से हिलाते वे अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए और पकाएंगे तीन मिनट खुला पकाने के बाद अब मैं इसे दो मिनट के लिए ड़कर के पका रही हूँ दो मिनट हो चुके हैं तो अब हम ड़कर हटाते वे सबजी को चेक करेंगे आप देख सकते हो कि मैं चमत से हिलाते वे सबजी को चेक कर रही हूँ और सबजी ने थोड़ा पानी और छोड़ दिया है तो फ्रेंट्स इससे कोई प्रोब्लम नहीं है सबजी अच्छे से पक चुकी है और थोड़ा पानी जो बचा है वो भी थोड़ देर में अपना आप सुख जाएगा अब हम इस स्टेट पे इसके अंदर बाईक चोप क्या पनी डाल रहे है ये सबजी खाने में बहुत ज़़ादा टेस्टी और काफी डिफरेंट इसका टेस्ट है तो आप भी एक बार जरू ट्राइ कीजिएगा और चम्मत से हिलाते वे सबी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे कुछ देर के लिए और पकाएंगे मैंने पनी डालने के बाद एक से दो मिनट के लिए सबजी को और पकाया है और आप देख सकते हो कि हमारी सबजी बनकर की तियार है आप मिलेंगे सर्व करने के बाद यहाँ पर मैंने गर्मा गरम पनीर की सबजी को सर्व कर दिया है और आपने देखा कि मैंने इसके अंदर वेजी टेवल्स को भी एड़ किया है जिससे कि ये सबजी काफी हेल्दी हो गई है और साथे साथ मैंने हारे दनीय सेस की गानिशिंग की है देखने में जितनी यम्मी है खाने में ये वो ज़दा टेस्टी है और सभी छीजों के साथ बहुत पसंद आएगी एक चम्मच में भी मैं आपको लेकर की दिखा रही हूँ कि हमारी पनीर की सबजी कीतनी परफेक्ट त्यार हुई है देखने में जितनी लाजो आदे खाने वी वो जड़ा टेस्टी है आप इसके साथ रोटी, प्रांधा, नान, पूरी या पिर चाब, कोई भी चीज़ा कर सकते हो, इस सबी चीज़ों के साथ का पिर टेस्टी लगती है अगर आप नए आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइब और शेयर जरूर कीजिएगा बेल आइकन दबाना ना पुलिएगा, ताकि मेरे कोई भी वीडियो अप्रोट होते हैं तो उसकी नप्रिविक्शन आपको मेल सकते हो, आप शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे दिस्क्रिप्शन मेरे मिनेश्ट्रा का लिंगे वा सेंविक्वर कर सकते हो, तो फ्रेंड्स आप प्राइज जरू कीजिएगा, और मुझे कमेंट कीजिएगा, क्या आपके पनेटी सद्धि कैसी बनी और वर वर्याथ में सद्धिएगों कैसी रगी, और आब मेले ये एिने निए टीए